दोस्तों अगर आप भी अपना खुद का अप्लिकेशन क्रियेट करना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 10 मिनट के अंदर में आप खुद का अप्लिकेशन कैसे क्रियेट कर सकते हैं और वो भी किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए Android हो iOS हो Windows हो या फिर Blackberry हो किसी भी प सारी के साथ अप्लिकेशन क्रियेट कर सकते हैं अगर आप नीचे आते हैं तो आपको और भी दूसरे ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि सबसे उपर आते हैं और यहां से create your free app में चाहते हैं हम लोग सबसे पहले तो आपको अपनी आप का नाम जो है वो यहां पर डालना है तो for example मैं यहां पर डाल देता हूँ डेमो अप और यहां पर अपनी जो category है वो चूज करने है आपको तो बहुत सारी category है यहां पर for example मैं यहां पर चूज कर लेता हूँ entertainment और उसके according आप यहां पर देख सकते हैं डेमो या फिर charity पहुत सारे हैं यहां पर तो कोई भी आप जो है वो चूज कर सकते हैं for example मैं यहां पर business चूज कर लेता हूँ और यहां पर आपके पास प्रिव्यू के option है आप जो है android के according प्रिव्यू करना चाहते हैं या फिर ios के according windows के according blackberry या फिर दूसरे तो for example android smartphone मैं रे चूज कर लि है और इसमें आप डालना चाहते हैं तो आप यहां पर उसका नाम डाल सकते हैं या पर simply आप स्किप कर सकते हैं तो मैं यहां पर डाल देता हूँ बिली for you और यह है मेरा page यहां पर simply आ गया मैंने इसको select किया next अब यहां पर आपको जो है अपना layout चूज करना है कि किस तरह का आपको जो है home page रखना है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे हैं यहां पर आपकर जो भी है menu होगा उसके साथ ही यह भी option आप चूज कर सकते हैं कोई भी option आप चूज कर सकते हैं यहां पर आपके पास बहुत सारे templates मिल जाते हैं तो for example मैं यह चूज कर लेता वो सारी चीज़े आपको यहीं से डालनी है तो for example, यहाँ पे about us page है कुछ page अलड़ी include कर दिया गया है हम चाहे तो इसको delete भी कर सकते हैं और अपने according यहाँ पे बहुत सारे option है जैसे कि social है, multimedia है, videos, photos यहाँ फिक्सबुक, youtube वगरा को अगर आपको include करना हो तो वो चीज़े आप include कर सकते हैं वैसे ही हाँ पे contact है, commerce है उसके बाद information है जो भी information आपको डालनी हो documents डालना हो, blog डालना हो या फिर कोई code वगरा डालना हो तो वो सारी चीज़े आप यहाँ से डाल सकते हैं तो आपकी पास यह सबसे important है जो भी menu, जो भी option आप डालना चाहते हैं वो आपका यहीं से डालेगा नीचे आपको मिल जाता है अगर आप logging बगरा डालना चाहते हैं इसको customize करना चाहते हैं तो वो चीज़े आप यहाँ से customize कर सकते हैं तो चलिए इसको edit कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर about us page है about us page में हम लोग जाते हैं और यहाँ पर देखिए यह हमारे facebook page के recording automatically इसने जो है about us का जो section है उसने ले लिया है यहाँ पर award, youtube, silver, play button और जो भी हमारा description था उसने automatically ले लिया है तो यहाँ पर हम लोग खुद से अपने information fill कर सकते हैं जो भी हमारी information है उसको हम लोग फिल कर सकते हैं for example, यह है 2014 और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल देता हूँ तो सिफ photos वगरा डाल नहीं हूँ तो photos वगरा डाल सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर चलिए अपना logo डाल देता हूँ यहाँ पर क्रोप करने के लिए आ गया चलिए मैं इसको क्रोप कर लेता हूँ save ठीक है यह हमारा logo यहाँ पर आगया आप अपनी photos वगरा या फिर जो भी चीज डालना चाहते हैं मुझ चीज डाल सकते हैं सारी चीज़ों कुछ है वो customize कर सकते हैं अब यहाँ पर जैसे कि website है for example हमें इसको delete करना है मैं यह नहीं चाहता कि यहाँ पर कोई website का section रहे तो मैं यहाँ से इसको delete कर दूगा यहाँ पर हमारे पास option आ जाते है preview करने के, hide करने के यहाँ फिर लॉक करने के यहाँ पर likes भी आ गए और यहाँ पर view करने के भी आ गए तो जो भी आप यहाँ पर डालना चाहते हैं वो बहुत ही आसानी के साथ डाल सकते हैं वैसे यहाँ पर video का section है मतलब यह सारी चीज़े default दी गई है हम चाहँ तो इसको delete कर सकते हैं पता नहीं यार तो यहाँ पर आप चूस कर सकते हैं उसका नाम क्या रखना है and then URL में यहाँ पर YouTube उसका नाम आप डाल सकते हैं YouTube यहाँ पर आप videos वगएरा कुछ भी डालना चाहें आप डाल सकते हैं URL यहाँ पर search channel डालना है चैनल डाल सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर user डालूँगा क्योंकि मेरा URL है उसमें user है अगर आपका channel है तो आप channel डाल सकते हैं यहाँ पर simply direct URL डाल सकते हैं तो मैं यहाँ पर user डाल देता हूँ और मैं टाइप कर देता हूँ अपना username Billy for you और हमारी जो भी videos हैं वह सारी की सारी यहाँ पर आ गई तो काफी आसान है आप जो है अडवांस में जाकर के और भी चीज़ें जो है वह यहाँ पर settings कर सकते हैं जैसे कि autoplay अगर आप on करना चाहते हैं तो autoplay कर सकते हैं screencast याइंप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं हम simply यहां पर जाएंगे add में add में जाने के बाद यहां पर हमारे पास दूसरे options हैं तो उनमें से जिनको भी हमें चूज करना है उनको simply add कर देंगे तो for example मैं यहां पर contact डाल देता हूं contact us and तौसीफ उसके बाद phone number यह मेरा phone number है और भी दूसरे information डालने हो वो भी चीज हम यहां से डाल सकते हैं ठीक है तो जो भी information आपको डालने हो वो चीज आप यहां पर डाल सकते हैं जो भी आपको यहां पर add कर दा हो एक्स्ट्रा features वो सारी चीजे आप यहां पर जो है वो add कर सकते हैं उसके साथ ही यहां पर और भी दूसरे option है, उनको भी आप customize कर सकते हैं जैसे कि यहां पर login के लिए है, login customization इनके उपर आप settings कर सकते हैं कि क्या-क्या आपको option डालने हैं, क्या-क्या आपको नहीं डालना है advanced setting में जाएंगे, आपको और भी option मिल जाएंगे या फिर अगर आपको और भी customization करनी है, theme वगरा change करना है तो आप यहां से जाकर के जो है, again change कर सकते हैं जैसे कि यहां पर देख सकते हैं, हमारे पास और भी दूसरे option है किस तरह का format रखना है, text वगरा का style वो कैसा रखना है मेरे पास यह है, मैंने इसको select किया फिर से हमें crop करना है यहां पर यह png है, आप हमेशा icon में कोशिश करें कि आप transparent png यूज करें यह white है, तो यह जादा अच्छा नहीं दिख रहा है बट फिलहाल हम इसको add करें उसके बास save and finish आपको सबसे पहले तो login करना होगा मैंने already login किया हुआ है आपको यहां पर facebook या पर आप खुद का create कर सकते है, sign up कर सकते हैं यहां पर directly facebook से login कर सकते हैं तो मैंने यहां पर login किया हुआ है अब यहां पर आप जैसे इसको publish करने के लिए जाएंगे तो यहां पर आपके पास चार option आजाएंगे आप इनका premium plan ले सकते हैं जिसमें आपको different option मिल जाते हैं आप free plan भी use कर सकते हैं लेकिन free plan में problem यह होगी कि आपको ads देखने को मिलेंगे जो कि appi pie ads होंगे आपके खुद के ads नहीं होंगे लेकिन अगर आप monetize वगएरा करना चाहते हैं तो आपको मैं suggest करूँगा कि आप इसका कम से कम basic plan लें लेकिन आप demo के लिए खुद try करने के लिए आप free plan try कर सकते हैं और यह हबारा application है जिसका logo आप देख सकते हैं नाम देख सकते हैं अगर आप multiple application create करते हैं तो वो सारी चीज़े यहां पर आ जाएंगे उसकी साथ ही यहां पर हमारे पास पूरा का पूरा डैश बोर्ड है अगर आप edit करना चाहते हैं आप edit कर सकते हैं app as a website या फिर push notification वगरा जैसे कि हमें आरे पास जो कोई application होता है उसमें notification वगरा आता है तो आप अगर notification वगरा भीजना चाहते हैं तो आप जो है notification वगरा भीज सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको subscribe करना होगा यहां पर और भी दूसरी चीज़े हैं आप जो है plan वगरा अपडेट कर सकते हैं या पिर आप अपनी application को monetize भी कर सकते हैं अगर आप यह चाहते हैं कि आपको खुद का add हो अगर आपका application कोई download करता है और इसमें advertisement चलती है और आप उससे earning करना चाहते हैं तो आप यहां पर in options का use कर सकते हैं लेकिन free में आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो यहां पर आपको पहले इसका plan लेना होगा अब बात करते हैं कि कैसे हम लोग इस application को test करेंगे download हम लोग वह कैसे करेंगे तो इसके लिए आपको यहां पर आना है test app में जो भी आपका application है test app में आना है यहां पर problem यह है कि अभी हमारा application डाउनलोड करने के लिए नहीं आ रहा है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको maximum 2 hours वह वह वेट करना होगा जब भी आप create करेंगे क्योंकि यह पूरा का पूरा process जो है वह अभी creation का process चल रहा है मतलब progress हो रहा है आपने जो भी चीज किया था edit किया था वह सारी चीज़े एक package में अभी तयार हो रही है तो आपको maximum 2 घंटा जो है वह लग सकता है तो 2 घंडे के बाद आपको वापस आना है और इसके बाद आप यहां से download कर सकते हैं और then share कर सकते हैं तो wait कर लेते हैं और इसके बाद देखेंगे हम लोग उसको test करके ओके तो farid हमारा application जो है create हो गया है और यहां पर हमारे पास download के लिए आ गया है साथ में link generate हो गया है और साथ में qr code भी generate हो गया है तो अब आप इसी directly share कर सकते हैं तो चलिए मैं qr code की जरीए इसको download कर लेता हूं और यहां पर इस application को मैं open कर लेता हूं launch और यह हमारा download हो रहा है open file install और इससे हम लोग open कर लेते हैं यह आपका free version है इस वजह से मेरा यह application नहीं free version है इस वजह से यहां पर हमारा same appi pie का logo वो आ रहा है तो यहां पर कुछ चीज़े allow कर रही है आप allow भी कर सकते हैं deny भी कर सकते हैं और यह हैं हमारे application इसका interface देख सकते हैं जो भी हमने choose किया था क्योंकि आपको ऐसे ही interesting videos यहां पर मिलेंगे खयर शली मिलते हैं नेक्स वीडियो में खुदा हफीज अपना ख्याल लखिएगा